अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमारा Logo designing का लेक्चर नंबर टू है। उसके अंदर सबसे पहले आपने अपना कस्टम साइज़ सेलेक्ट कर लेना है और उसको आपको पता है वन इंटू वन इंचीज़ रखते हैं। अभी आपके सामने ये स्केयर जो आपका बैकग्राउंड है वो रेडी हो चुका है। अब जाएं एलिमेंट्स के अंदर। एलिमेंट्स के अंदर आपने सबसे पहले सर्च करना है ट्रायंगल। जब आप ट्रायंगल सर्च करेंगे तो स्क्रॉल डाउन थोड़ा सा कीजिएगा, आपको नीचे ये एक ट्रायंगल मिलेगा, आपने इसे सिलेक्ट कर लेना है। जी, इसे हमने सिलेक्ट कर लिया। इसको थोड़ा सा हम साइज़ इसका बड़ा करके और इसको सेंटर के अंदर ले आएंगे। ये जो लाइंस आती हैं ये आपको सेंटर शो करती हैं, आपने एग्जैक्ट इसको सेंटर के अंदर रख लेना है। अब इसी को हम डुप्लीकेट कर लेंगे। इसको जब हम डुप्लीकेट करेंगे तो डुप्लीकेट का साइज़ हमने चूँकि आउटलाइंस के लिए रखना है, इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा करेंगे और इसका कलर ब्लैक कर देंगे इस तरह से। अभी हम इसको बिल्कुल इसको भी सेंटर में ले आएंगे, लेकिन इसको हमने बैक पे लेके जाना है और वो जो लाइट कलर था उसको फ्रंट पे लेके आना है। तो हम जाएंगे ये जो ऊपर थ्री डॉट्स हैं इनके ऊपर और इसको सेंड बैकवर्ड क्लिक कर देंगे। वो बैक पे चला गया, लाइट कलर ऊपर आ गया। अभी हमने जो आपने एनिमल ऐड करना चाहते हैं आप, अब हम उसको जाके सर्च करेंगे। मैं यहाँ पे ईगल ऐड करूँगा, तो यहाँ पे एलिमेंट्स में जाके मैं यहाँ पे सर्च करूँगा ईगल। तो ये काफ़ी ऑप्शंस आ जाएंगे। पहले आप ग्राफिक्स में जाएं, ग्राफिक्स में जाके आप थोड़ा सा ये मुझे I think so ये जो ईगल का आइकन है ये अट्रैक्टिव लग रहा है ऊपर जो मैं छोड़ के आया हूँ, इस ईगल के आइकन को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। अब इसको थोड़ा सा कैपिटलाइज़ करेंगे, इसको बड़ा करके, ताकि ये थोड़ा सा प्रोमिनेंट नज़र आए। ये थोड़ा सा इस तरह से मैं इसको एडजस्ट करूँगा। पहले जो बैक का कलर है हम उसको भी येलो कर लेते हैं, बैकग्राउंड का कलर। जी एग्जैक्टली ये सेम हो गया, आप ये ज़्यादा मज़ीद अट्रैक्टिव लगेगा। ईगल को थोड़ा सा एडजस्ट करें, आप जैसे एडजस्ट करना चाहते हैं, लेकिन थोड़ा सा बाहर की तरफ रखना है ताकि ये प्रोमिनेंट लगे। अभी ये जब हमारा ईगल एडजस्ट हो जाएगा, इसके बाद आपने इसको ज़रा कर लेना सेव। सेव के लिए आप वो ऊपर एरो जो गिवन है वहाँ से जाकर डाउनलोड करें। हमने इसको कंप्रेस भी करना है और इसको ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड करना है, क्योंकि हमने इसको दोबारा रीयूज़ करना है इसी इमेज को। इसको डाउनलोड कर लें। अभी ये डाउनलोड हो जाती है। देखें ये इमेज हमारे पास डाउनलोड हो गया। अब अब हम इसे जाएंगे और प्लस के आइकन पे जाएंगे। यहाँ से थर्ड ऑप्शन है गैलरी का, गैलरी के को ओपन करेंगे। यहाँ से अब हम जो इमेज फर्स्ट चूज़ किया था उसको सिलेक्ट करके यहाँ पे ऐड कर लेंगे। देखें वो इमेज हमारे सामने आ गया। इसको बड़ा करें, इसको मैक्सिमम बड़ा करना है आपने जी। इस तरह से हम इसको आई थिंक सो इतना काफ़ी है। यहाँ पे आप इसको एक कॉर्नर के अंदर रखें। अब ये जो नीचे ऑप्शंस गिवन है यहाँ से देखें ज़रा, हम इसको भी सेंड बैक करेंगे, बिल्कुल बैक पे ले जाएंगे इसको भी। अब ये जो नीचे रिप्लेस इफ़ेक्ट्स फ़िल्टर की ऑप्शन है, यहाँ से आगे हम स्क्रॉल करते जाएंगे और ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन आएगा। ट्रांसपेरेंसी हम इसकी टेन कर देंगे। ये देखें इस तरह से। अभी देखिए कितना अट्रैक्टिव लुक दे रहा है, लेकिन इसको मज़ीद अट्रैक्टिव करने के लिए हम आगे जो एक नेक्स्ट स्टेप करेंगे। अब हम ये जो वाइट बैकग्राउंड है इसको सिलेक्ट करेंगे और इसका कलर भी येलो कर देंगे। अब ये परफेक्ट लुक है, यानी कि अट्रैक्टिव लोगों की लुक दे रहा है आपको। अभी इसके लोगो हमारा फाइनलाइज हो चुका है। अगर आपको इस, इसको एज अ पोस्ट यूज़ करना चाहते हैं या अपना सिग्नेचर ऐड करना चाहते हैं तो सिग्नेचर ऐड करने के लिए आपने अब जाना है प्लस के ऊपर और यहाँ पे आगे ऑप्शन गिवन है टेक्स्ट की, और यहाँ से आपने ऐड अ सब हेडिंग को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे एडिट पे जाएं, आप अपना नाम मैं हारिस काशिफ रखूँगा। यहाँ पे मेरा नाम वैसे हारिस काशिफ नहीं, लेकिन मैं एज अ डेमो यहाँ पे हारिस काशिफ लिख देता हूँ। अब यहाँ पे हम जाएंगे सेकंड ऑप्शन फ़ॉन्ट पे। फ़ॉन्ट मैं आपको बताऊंगा, आपने सिलेक्ट करना जो सिग्नेचर के लिए बेस्ट है, बफलो फ़ॉन्ट। ये इसको थोड़ा सा आपने इस तरह से कैपिटल कर लेना है, थोड़ा सा इसको जूम कर लें, बड़ा कर लें टेक्स्ट को, यहाँ पे कॉर्नर में ला के रखते हैं। अब आपकी जो लोगो की डिज़ाइनिंग थी बिल्कुल परफेक्ट मुकम्मल हो चुका है आपका लोगो। इसी तरह से जो नेक्स्ट हमारी जो सीरीज़ चल रही है ये Logo designing की, इसके अंदर मैं इंशाल्लाह आपको मज़ीद professional logos design करने का सिखाऊंगा। आप अगर वो सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी करते हैं और एक प्यारा सा कमेंट भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर करिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।